पहले आपके पास क्या खबर आया था जब वो हदसा हुआ था उसके बाद क्या इंफर्मिशन आपके पास आया 26 को न हमारे बाद नाइट में बात हुई थी उसके साथ वीडियो कॉल किया वह बोला मैं कल आ रहा हूँ आपके पास वापिस इंडिया उसके बाद में कोई कॉंटेक्ट नहीं हुआ 27 में फिर उसके बाद में दो तारीक को रात को करीब साड़े बारा बजे फोन उसका एक आ दो लेफ्ट में लगी है एक उसके यहां लगी है चार गुली लगी है अब मैं हॉस्पिटल में हूँ फिर हम बहुत परिशान हुए तो इसलिए उसने बोला कि किसी तरीके से मेरे को लेकर आओ गवर्नमेंट की ओर से क्या-क्या हेल्प मिला गवर्नमेंट ने फिर हमारे को बात हो गया फिर गवर्नमेंट ने हमारे साब बच्छा संजोग किया बोला कि आप सिंता मत करो यह आपका बेटा नहीं है यह हमारा बेटा है हमारा बेटा हम इसको लेके आएगे मेरे बेटे ने बताया कि शाम को मेरे को ये लेके आए आज सुवेरे ये पोलेंड पहुची है अभी तक तो बहुत सारे स्टूडेंट रोधार फसे हुए है आपका बेटा बापस आ रहा है इसके बाद क्या फिर से भेजेंगे उनको देखो अगर बच्चे को वैसे तो फेल हाल तो मतलब अभी तक तो उमीद है कि भी हम नहीं जाने देंगे आगे अब बच्चों के उपर है कि अगर बच्चा जाना चाहेगा तो पर अभी तो वो इस कंडिशन में है ही नहीं कि भी वो चला जाएगा जल्दी आपके साथ बात्चीत हुआ हाँ कल उसने मेरे को बात की थी कि भी मैं ठीक ठागो अच्छा कल तो ज़्यादा बात नहीं उसने की तो इसलिए कि मिलाए मैं तो यही करूंगी की मिलाब मीडिया वालों का भी बहुत थैंक साथ भारे सरकार का भी जो की यह कदम उठाए और हमारा बेटा बापीस आ जा रहा है हमारे बीच और मैं कहारी हूँ कि बागी के बच्चों को भी ऐसी लाया जाए जमा सबकी बेटिया भी हैं और बेटे भी हैं किसी भी माँ की गोद सुनी ना हो दिल्ली ते हर्जो सिंगेर पूरी बार एई महुरते अधिर आग्रोह अपेक खाई रोए छें कारून बिशेश भी माने घरे छेले घरे फीर छे आज चार चार्टे गुली लेगे छुलो हर्जो सिंगेर एबों रूष बाहिनी एबों यूप्रेने जुद्धेर माचखाने पोर जाए किहेवे एबों शेशो माई गुली बिद्धोहन भारोतियो पोरुआ 31 बाचरे हर्जो सिंग आज घरे पीर्चे बिशेश भीमाने राते दिल्ली ते आज चे हर्जो ताई एई मोहुर्टे अधिर आग्रोहे अपेखा कोर्छेन तार माँ बाबा एबों बोनो हर्ज़त सिंगर दीदी तरंजित सिंग ताक्षों के कौथा बोलन वो जीनी पांजवे थाकेन एबंग भाईरी खौबर पे दीनी छुटे हैस चे निखाने जो खबर हम लोगों के पास आया कि हर्ज़त ट्रेन में चड़ने का बहुत कोशिश किया है लेकिन नहीं पाया उसके बाद ही ये घटना घट गई लेकिन आपका घर में जो बात चीछ चल रहा है कि घर में आने के बाद भी ट्रेन धुन्डेगी पहले क्या है बात एक्चलि मेरा नाम तरन जीद है पर वो स्टार्टिंग से मुझे कभी उसने मेरे नाम से नहीं बुलाया हमेशा मुझे ट्रेन ही भुलता है और अपने फोन में भी उसने नाम मेरा उसी नाम से लिया हूँए जब भी कॉल करता है कुछ करता है मेरा मूड भी आफ होएगा तो एक ही बात बोलेगा और ट्रेन क्या हाल है बस मैं वही उसको बोला था कि हमें पता है जो हम इस सिच्वेशन से निकले हैं वो दुबारा हमें नहीं याद करना ना हम याद करना चाहते हैं तू सेफ आ रहा है तो बस मुझे तेरे मुझे वो नाम सुनने मेरा जो तू बोल करती है कि कब वो आए और हम कब फेस टू फेस मिल पाए बास उससे मेरे को नाम सुनना अपना हों बस